हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी हिंदी ENGLISH DAILY DOSE आक्रमण क्लास 11 आज हम कवर करने वाले हैं, जिसमें अच्छे अच्छे पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, सारा सब कुछ मैंने हिंदी इंग्लिश का आपके लिए लिया है। आज आपकी 11वीं क्लास होने वाली है और दोस्तों जितने प्रयास मैं आपके लिए कर रहा हूँ, जितने एफर्ट कर रहा हूँ, आज एक थोड़ा सा एफर्ट आप करके देखो। आपको करना क्या है, आपके जो भी रिलेटिव्स हैं, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, उनको आपको DENIL CLASSES के बारे में बताना है कि आप तैयारी कर रहे हो, दी बेस्ट तैयारी कहाँ से कर सकते हो। DENIL CLASSES से आप दी बेस्ट तैयारी कर सकते हो, अच्छी तैयारी कर सकते हो। तो आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव हैं, सबको आप ज़रूर बताएं, इस बारे में आप ज़रूर बताएं। जितने प्रयास कर रहा हूँ मैं आपके लिए कि आप जॉब लग जाओ, एक सरकारी नौकरी आपकी लग जाए, उसके लिए मैं बताऊँ थोड़ा सा प्रयास आप भी करो, अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा। जब आप कहीं से पढ़ रहे हो, अच्छा पढ़ रहे हो, तो आप उसके लिए कुछ करोगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। तो आप जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव हैं, सबको ज़रूर बताएं। हाईकोर्ट एलडीसी कंप्लीट कोर्स केवल 399 में DENIL CLASSES की ऐप पर मिल जाएगा। और हम बात करें टेस्ट सीरीज की, 199 में आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। 17 फरवरी को करंट अफेयर्स की बुक मार्केट में आ जाएगी, जयपुर में अवेलेबल हो जाएगी। बाकी राजस्थान में 18 फरवरी तक पूरा राजस्थान कवर कर लेगी। कल मैं आपको उसका दिखा भी दूंगा फ्रंट पेज, कौन सी बुक आपको परचेज करनी है। तो चलिए दोस्तों क्लास हम शुरू करते हैं। देखो आज मैंने आपके लिए 10 पर्यायवाची शब्द लिए हैं। ये 10 पर्यायवाची शब्द वो लिए हैं जो हम पिछले साल बात करें, पिछले 5-6 साल बात करें कि जो हिंदी के पेपर होते हैं, अलग अलग एग्जाम्स के पेपर होते हैं, वहाँ यहाँ से काफ़ी बार प्रश्न आए हैं। तो हो सकता है कि इन 10 पर्यायवाची शब्दों से आपकी एग्जाम में भी बन जाए। वैसे पहले भी मैंने आपको काफ़ी बार ये करवा दिए, तो अब तो आपको छोड़ने नहीं है, इन 10 के 10 को अच्छे से रट लेना है, आपको एग्जाम में यहाँ से मिल सकते हैं। शुरू करते हैं। अग्नि का पर्यायवाची शब्द बात करें, देखो अग्नि का पर्यायवाची शब्द हम बात करें अनल होता है, अनल होता है, अनिल नहीं होता है। अनिल तो हवा का होता है, अनल अग्नि का होता है, कंफ्यूज मत होना। और अनिल हवा का होता है, अनल अग्नि, अनिल अनिल, जैसे मेरा नाम अनिल है मतलब हवा, हवा को बोलते हैं, अनिल हवा को बोलते हैं। अनिल हो गया, वायु हो गया, वात हो गया, समीर हो गया, समीरण हो गया, बयार हो गया, मारुत हो गया, ये सब हम वायु के बोलते हैं। अग्नि की बात करें अनल होता है, अरुण होता है, अरुण भी बोलते हैं। अरुण हमने अनेकार्थक शब्दों में भी देखा था। अरुण का मतलब लाल, सूर्य, सूर्य का सारथी। जब अनेकार्थक शब्द देखे थे तब भी देखा था। अरुण का मतलब लाल होता है, सूर्य होता है, सूर्य का सारथी होता है। तो अग्नि को आग बोलते हैं, कृषाणु बोलते हैं, जातवेद बोलते हैं, जातवेद भी बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है। ज्वाला और दहन, जैसे होली का दहन होता है तो उससे ध्यान रख सकते हो, ज्वाला आसान है, ध्यान रख सकते हो। धनंजय भी बोला जाता है, और धनंजय इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि धनंजय अनेकार्थक में भी काम आ जाता है। धनंजय हम अग्नि को भी बोल रहे हैं, अर्जुन को भी धनंजय बोला जाता है।
पावक बोलते हैं, शिखी बोलते हैं, वेशवानर बोलते हैं, हुतासन बोलते हैं। पावक, शिखी, वेशवानर, हुतासन बोलते हैं। वापस देखते हैं। अग्नि, अनल, अरुण, आग, कृषाणु, जातवेद, ज्वाला, दहन, धनंजय, पावक, शिखी, हुताशन, वैश्वानर सब अग्नि के पर्यायवाची शब्द होते हैं। अमृत की बात करें, अमृत, अमी अमीय पीयूष सुधा सोम सुरभोग। अमी अमीय पीयूष सुधा सोम सुरभोग, साथ साथ रिपीट करो, साथ साथ याद भी होंगे। अमी अमीय पीयूष सुधा सोम सुरभोग, अमी अमीय पीयूष सुधा सोम सुरभोग। देखो अब तक तो मैंने इतना सारा आपको रटवा दिया है, इतना याद करवा दिया है, अच्छे से कवर किया है, सिलेक्शन ले जाओगे, टेंशन फ्री, मस्त आराम से सिलेक्शन होगा। टाइपिंग में भी दी बेस्ट करेंगे, फाइनल तक सिलेक्शन लेके जाएंगे। बस जो कहा मान रहा है, जो लास्ट तक करते जा रहा है, जो मैं बता रहा हूँ, एफर्ट लगा रहा है, सिलेक्शन ले जाएगा वो। तो अमी अमीय पीयूष सुधा सोम सुरभोग। अरण्य, अरण्य किसको बोलते हैं? जंगल को बोलते हैं। अरण्य जंगल को बोलते हैं। जंगल, वन, कानन, कांतार, अटवी, अटवी भी बोलते हैं, अटवी भी बोला जाता है। तो अरण्य, जंगल, वन, कानन, कांतार, अटवी, विपिन, विपिन भी होता है, दाव भी होता है। जैसे एक शब्द बनता है ना, जंगल में फैलने वाली आग क्या कहलाती है? दावानल या दावाग्नि कहलाती है। दाव जंगल, अग्नि आग, दोनों को मिलाया, दाव प्लस अग्नि से दावाग्नि शब्द बन गया, मतलब जंगल में फैलने वाली आग, तो दाव भी बोलते हैं। जंगल, वन, कानन, कांतार, अटवी, विपिन हम बोलते हैं। अर्जुन की बात करें, अर्जुन, पार्थ, गांडीवधारी, सव्यसाची, गुडाकेश, गुडाकेश अर्जुन को भी बोलते हैं, शिवजी को भी बोलते हैं। गुडाकेश, धनंजय, धनंजय भी बोला जाता है। तो अर्जुन की बात करी, पार्थ, गांडीवधारी, सव्यसाची, गुडाकेश, धनंजय किसको बोलते हैं? अर्जुन को बोला जाता है। पार्थ, गांडीवधारी, गुडाकेश, धनंजय, सव्यसाची। आंख, आंख भी मोस्ट रिपीटेड है, हल्के में मत लेना कि आंख है देख लिया। एग्जाम में जब चार ऑप्शन आते हैं ना, अच्छे से पढ़ाई नहीं की हुई होती तब कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि एग्जाम वाला माहौल ही अलग होता है। तो ध्यान देना। अक्ष बोलते हैं, अक्षी बोलते हैं, चक्षु बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है। चक्षु और लोचन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चक्षु लोचन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दृग बोलते हैं, नजर बोलते हैं, नयन बोलते हैं, नेत्र बोलते हैं, लोचन बोलते हैं। अक्ष, अक्षी, चक्षु और लोचन, ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अक्ष, अक्षी, चक्षु, चश्म, दृग, नजर, नयन, नेत्र, लोचन आंख को बोला जाता है।
आभूषण, आभूषण हम बात करें, आभूषण हम मंडन, आभूषण का जो मोस्ट रिपीटेड है वो मंडन है। आभूषण का मोस्ट रिपीटेड क्या है, बार बार क्या पूछा जाता है, मंडन है। तो मंडन अच्छे से ध्यान रखना है। अलंकार, आभरण, गहना, जेवर, भूषण और मंडन। मंडन और अलंकार स्टार लगाओ, इनको अलग अलग से अच्छे से ध्यान रखोगे आप। अलंकार को और मंडन को अलग से ध्यान रखोगे, अलंकार और मंडन को अलग से ध्यान रखोगे। अगला देखते हैं, आम की बात करें। आम अमृत फल होता है, आम अमृत फल होता है। पिक बंधु होता है, पिक बंधु बोलते हैं, रसाल बोलते हैं, सहकार बोलते हैं, मधुदूत बोलते हैं। रसाल बोलते हैं, सहकार बोलते हैं और मधुदूत बोलते हैं। तो आम अमृत फल, पिकबंधु, रसाल, सहकार, मधुदूत हो जाएगा। अमृत फल, पिकबंधु, रसाल, सहकार, मधुदूत। रसाल ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट है रसाल शब्द। इंद्र की बात करें, इंद्र में ई की छोटी मात्रा आती है, ईश में बड़ी मात्रा आती है। एग्जाम में कंफ्यूज मत होना। इंद्र में छोटी मात्रा आती है, ईश में बड़ी मात्रा आती है। इंद्र अमर, अमरपति हो जाएगा, देवराज हो जाएगा, देवेंद्र हो जाएगा। देवेंद्र शब्द कैसे बना? देव प्लस इंद्र से देवेंद्र बन गया। ए के बाद में ई ई आए तो ए हो जाता है, गुण स्वर संधि, ये भी ध्यान रखना। देवेंद्र हो गया, देवेश, देव प्लस ईश से देवेश बन गया। पुरंदर हो गया, सुरपति हो गया, सुरेश हो गया, सुर प्लस ईश से सुरेश शब्द बन गया। तो अमरपति, देवराज, देवेंद्र, देवेश, पुरंदर, सुरपति और सुरेश इंद्र के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। सोना, सोना काफी महंगा हो रहा है अभी, और जिन जिन के पास सोना है वो सारे ही नाटक करते हैं। सोना जिनके पास है वो नाटक करते हैं। तो सोने वाले क्या करते हैं? नाटक। और सोने का पर्यायवाची हो जाएगा हाटक। जिनके पास सोना है वो करते हैं नाटक, और सोना का पर्यायवाची हो जाएगा हाटक। तो हाटक ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट है। सोना का हाटक काफी इंपॉर्टेंट है। कनक बोलते हैं, कनक समान कलेवर, तो कनक किसको बोलते हैं? सोने को ही बोलते हैं। कंचन भी बोलते हैं, कंचन भी बोलते हैं, कंचन बोलते हैं, कनक बोलते हैं, स्वर्ण बोलते हैं, हाटक बोलते हैं, हिरण्य बोलते हैं, हेम बोलते हैं। देखो हनुमान चालीसा सबको आती होगी। जो हनुमान चालीसा है एक बार आप उसको अच्छे से देखना, अच्छे से उसको पढ़ना। आप हनुमान चालीसा को एक एक शब्द पे आप गौर करना, हनुमान चालीसा के एक एक शब्द पे आप गौर करना। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश। कपीश किसको बोलते हैं? कपी प्लस ईश से बना है। कपी तो हम बंदर को बोलते हैं, कपीश हनुमान जी को बोलते हैं। तो वो एक एक शब्द पे जब आप जाओगे, हनुमान चालीसा एक एक चीज को पढ़ोगे, वैसे भी अब तो हनुमान चालीसा आपको पढ़नी भी चाहिए, स्टूडेंट हो सुबह सुबह पढ़नी चाहिए, उसके बाद में जो आप पढ़ते हो तैयारी करते हो वो करना चाहिए। तो जब हनुमान चालीसा को जब आप बारीकी से पढ़ोगे ना, तब आप देखोगे कि कितनी सारी चीज़ें आप सीखते हो, पर्यायवाची शब्द कितने कितने अर्थ आप नई चीज़ सीखोगे वहाँ से, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो कोशिश करना एक बार हनुमान चालीसा भी आप अच्छे से पढ़ो, काफ़ी कुछ नया सीखोगे।
तो सोना हम बात करें कंचन, कनक, स्वर्ण, हाटक, हिरण्य और हेम हो जाएगा। कर्ण की बात करें, कर्ण, अंगराज कर्ण जिन्हें बोलते हैं, अंगराज कर्ण। भगवान श्री कृष्ण क्या बोलते थे? राधे बोलते थे, राधे। तो अंगराज कर्ण बोलते हैं, राधे बोलते हैं। सूत पुत्र भी उनको बोला जाता है, सूत पुत्र भी बोला जाता है, कुंती पुत्र भी बोलते हैं, कुंती पुत्र को भी बोला जाता है, सूर्य पुत्र भी बोलते हैं, राधे भी बोलते हैं। तो अंगराज, राधे, सूत पुत्र, सूर्य पुत्र, कुंती पुत्र कर्ण को बोला जाता है। अंगराज हो जाएगा, राधे हो जाएगा, सूत पुत्र, सूर्यपुत्र। दस पर्यायवाची शब्द देखे। देखो एक संडे को DENIL CLASSES की ऐप में एक स्पेशल क्लास लगा रहा हूं आपकी हिंदी इंग्लिश की। स्पेशल क्लास का मतलब काफी पर्यायवाची शब्द देखेंगे, अच्छे अच्छे पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थक शब्द, अच्छी वाली एक क्लास लगेगी, उसको मिस मत करना। वो संडे काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। हो सकता है वो क्लास लगभग दो घंटे की हो जाए, लेकिन वो जो क्लास होगी ना वो शानदार वाली होगी। एग्जाम लेवल, कैसे एग्जाम में प्रश्न आएंगे और जहां तक चांसेस होंगे वहां से एग्जाम में क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे, क्योंकि वो मैं उसी तरह से आपकी कवर कर रहा हूं। तो संडे को तैयार रहना सभी। संडे को सुबह नौ बजे जो स्पेशल क्लास होगी DENIL CLASSES की ऐप पर होगी, ध्यान रखना, सभी तैयार रहना है। विलोम शब्दों की बात करें, दस इंपॉर्टेंट विलोम शब्द हम लेते हैं। आर्ष, अनार्ष। आर्ष का विलोम शब्द अनार्ष होता है, आर्ष का अनार्ष होता है, आर्ष वैदिक अनार्ष होता है। आर्ष का विलोम शब्द क्या होता है? अनार्ष होता है। दुर्दिन का सुदिन होता है। दुर्दिन, किसी के बुरे दिन चल रहे हो, बुरा समय चल रहा हो, उसे क्या बोलते हैं? दुर्दिन बोलते हैं। सुदिन जो अच्छा समय चल रहा हो, तो दुर्दिन सुदिन। दुर्दिन का विलोम क्या होगा? सुदिन हो जाएगा। दुर्दिन सुदिन। दुर्देव का मतलब दुर्भाग्य, विलोम सौभाग्य। दुर्देव दुर्भाग्य, विलोम शब्द सौभाग्य हो जाएगा। तो दुर्देव किसको बोलते हैं? दुर्भाग्य को बोलते हैं, विलोम सौभाग्य हो जाएगा। तिक्त का मतलब होता है कड़वा, तिक्त है, कड़वा है, विलोम मधुर हो जाएगा। तिक्त मतलब कड़वा है, विलोम शब्द मधुर हो जाएगा। तिक्त कड़वा, विलोम मधुर हो जाएगा। तरंगित निस्तरंग हो जाएगा। तरंगित है, लहराता हुआ, तरंगित निस्तरंग हो जाएगा। तरंगित निस्तरंग हो जाएगा। प्रतीची का मतलब पश्चिमी, प्राची का मतलब पूर्वी। प्रतीची का मतलब पश्चिमी, प्राची का मतलब पूर्वी हो जाएगा। मृत्य मतलब मरने योग्य, मृत्य मतलब मरने योग्य। अमृत्य जो अमर होता है, जो अमृत्य होता है, जो अमर होता है। महात्मा, महान है जो आत्मा, महात्मा होता है, तो दुरात्मा हो जाएगा। महात्मा का दुरात्मा हो जाएगा, महात्मा का दुरात्मा हो जाएगा। मित है, सभी सब कुछ मित है, सीमित है। मित का मतलब सीमित हो जाएगा। अपरिमित, अमित इसके विलोम शब्द हो जाएंगे। मित मतलब सीमित मात्रा में, अपरिमित या अमित बोल सकते हैं। रिपु, देखो एग्जाम में क्या होता है कि थोड़ा सा जैसे लेवल कर देते हैं, पेपर हार्ड आ गया, करते क्या है, विलोम शब्द पूछ लिया रिपु, मित्र नहीं दिया, रिपु ऑप्शन दे दिया सखा। अब स्टूडेंट क्या जो रट रखे होते हैं थोड़ा सा माइंड नहीं लगाते, रिपु का सखा कैसे होगा, रिपु का तो मित्र पढ़ाया था सर ने, सखा थोड़ी होता है। ये गड़बड़ कहाँ होती है, जब रटने ही बैठते हैं थोड़ा सा भी कॉमन सेंस का यूज नहीं करते हैं तब गड़बड़ हो जाती है। वो थ्री इडियट मूवी देखी होगी, वो वाला सीन हो जाता है, रटे जा रहे हैं रटे जा रहे हैं, कॉमन सेंस बिल्कुल यूज नहीं कर रहे। तो रिपु का सखा दे देगा तो सही है, गलत नहीं है। रिपु का सखा दे देगा तो सही। रिपु किसको बोलते हैं? रिपु दुश्मन होता है, अराती होता है, उसको हम बोलते हैं बेरी, दुश्मन, अराती उसको बोलते हैं। रिपु का क्या होगा, इसमें दे रखा है मित्र होगा। मित्र का पर्यायवाची सखा भी तो होता है, मित्र का पर्यायवाची सखा भी तो होता है, तो सखा भी हो सकता है। तो ये थोड़ा कॉमन सेंस का भी यूज करना, एग्जाम में कॉमन सेंस ही है जो आपको आपको सिलेक्शन दिला देगा। पढ़ने के बाद में कॉमन सेंस जो यूज करेगा, थोड़ा माइंड लगा के अच्छे से तसल्ली से सारी चीज़ करेगा, उसका सिलेक्शन होता है। तो जल्दबाजी में पेपर थोड़ी करना है, आराम से तसल्ली से सब कुछ देखकर करना है। अनेकार्थक शब्दों की बात करेंगे, पहले एक बार विलोम शब्द ही वापस देख लेते हैं, इनको एक बार वापस कवर कर लेते हैं, हाथों हाथ याद तो हो हमारे। आर्ष अनार्ष हो जाएगा, आर्त का आर्ष का अनार्ष हो जाएगा। दुर्दिन सुदिन, दुर्दिन का सुदिन, दुर्दिन जो बुरा समय चल रहा है, सुदिन अच्छा चल रहा है। दुर्देव का दुर्देव मतलब दुर्भाग्य, सौभाग्य हो जाएगा, दुर्देव दुर्भाग्य सौभाग्य हो जाएगा। तिक्त मधुर होगा, तिक्त का मधुर हो जाएगा। तरंगित निस्तरंग हो जाएगा, तरंगित का निस्तरंग हो जाएगा। प्रतीची प्राची, प्रतीची प्राची, प्रतीची प्राची। मृत्य अमृत्य, मृत्य का अमृत्य होगा, मृत्य का अमृत्य हो जाएगा। महात्मा दुरात्मा, महात्मा दुरात्मा। मित अपरिमित या अमित हो जाएगा, मित अपरिमित या अमित हो जाएगा। और रिपु का मित्र हो जाएगा, रिपु का मित्र हो जाएगा। अब बात करते हैं आपके हिंदी के अनेकार्थक शब्दों के बारे में। अनेकार्थक शब्द जिनके एक से ज़्यादा अर्थ निकलते हों अनेकार्थक शब्द बोलते हैं। जैसे अभी हमने देखा था अरुण के बारे में बात की थी, अरुण लाल को भी बोलते हैं, सूर्य को भी हम बोलते हैं और सूर्य का सारथी भी कहलाता है। धनंजय के बारे में बात की, धनंजय अर्जुन को भी बोल रहे थे, आग को भी बोल रहे थे। गुड़ाकेश की बात की, गुड़ाकेश हम अर्जुन को भी बोल रहे हैं, शिव जी को भी बोल रहे हैं। मतलब जिनके एक से ज़्यादा अर्थ निकले वही अनेकार्थक शब्द हैं। और अनेकार्थक शब्द तो ढंग से रटने पड़ेंगे, ऐसे याद नहीं होंगे। सर अनेकार्थक याद नहीं होते, एंटोनिम सिनोनिम याद नहीं होते। जिसके याद हुए हैं ना उसको एक बार पूछो तो सही भाई तेरे याद कैसे हुए हैं, वो आपको पूरी कहानी बताएगा क्या क्या उसने प्रयास किए हैं, तब पता लगेगा। सबका यही हाल है, अनेकार्थक देख लो, सिनोनिम एंटोनिम देख लो, सबका यही हाल है। याद कैसे होते हैं? प्रयास करने से, मेहनत करने से।
शिव शंकर मंगल शुभ हो जाएगा। शिव शंकर, शिव हम बोलते हैं, शुभ को भी बोलते हैं, मंगल को भी बोलते हैं, तो शिव शंकर, शिव मंगल, शिव शुभ हो जाएगा। सर की बात करें, सर चोटी को बोलते हैं, सर चोटी को बोला जाता है, तालाब को बोला जाता है, चीता को बोला जाता है, पराजित को बोला जाता है और सिर को भी बोला जाता है। तो सर, चोटी, तालाब, चीता, पराजित और सिर हो जाएगा। चोटी, तालाब, चीता, पराजित और सिर हो जाएगा। हेम, हेम नाग को बोलते हैं, हेम नाग को बोलते हैं, केसर को बोलते हैं, बर्फ को बोलते हैं, स्वर्ण को बोलते हैं, इज्जत को बोलते हैं और पीला रंग कहलाता है। तो हेम, नाग, केसर, बर्फ, स्वर्ण, इज्जत, पीला रंग। नाग, केसर, बर्फ, स्वर्ण, इज्जत, पीला रंग। अंध क्या होता है? अंध उल्लू, चमगादड़, अंधा, मतांध, अंधविश्वासी। तो अंध, उल्लू, चमगादड़, अंधा, मतांध, अंधविश्वासी कहलाता है। पंख कीचड़ को बोलते हैं। देखो पंख लास्ट में जय, पंख मतलब कीचड़, जय मतलब जन्म लेने वाला, पंकज, पंख और जय लग गया, पंकज शब्द बना, मतलब कीचड़ में जन्म लेने वाला कौन हो गया? कमल हो गया, पंकज। जैसे जलज, जलज बोलते हैं, जल में जन्म लेने वाला कौन हो गया? कमल हो गया। नीरज, नीर और जय लग गया, जय मतलब जन्म लेने वाला, तो नीरज क्या हो गया? कमल हो गया। ये ध्यान रखना। तो पंकज कीचड़ हो जाएगा, सॉरी पंख की, कीचड़ हो जाएगा, पंख दलदल को बोलते हैं और पंख पाप को भी बोला जाता है। अब बात करते हैं बारह वाक्यांश के लिए एक शब्द लिए हैं, पिछली बार सात आठ पूछ लिए थे, इसलिए इनको भी अच्छे से देखते हैं, कवर करते हैं। थोड़ा पानी पिला दो। जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए, जैसे भगवान शिव शीघ्र प्रसन्न हो जाए, क्या बोलते हैं? आशुतोष बोलते हैं। तो जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए वो क्या कहलाता है? आशुतोष कहलाता है। आशुतोष उसे हम बोलेंगे। तो जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए आशुतोष कहलाता है, आशुतोष हम बोलेंगे। परंपरा से चली आई कथा अनुश्रुति कहलाता है। परंपरा से चली आई कथा क्या बोलेंगे? अनुश्रुति बोलेंगे। परंपरा से चली आई कथा अनुश्रुति। नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष कहलाता है। किसी को नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष कहलाता है, अपकर्ष कहते हैं। आवश्यकता से अधिक धन हो तो उसका त्याग कर देना। अगर आप लोगों के पास आवश्यकता से अधिक धन है तो उसका त्याग कर दो। आवश्यकता से अधिक धन है मतलब उसका त्याग कर देना अपरिग्रह कहलाता है, उसे अपरिग्रह कहते हैं। तो आवश्यकता से अधिक धन है उसका त्याग अपरिग्रह कहलाता है।
किसी पक्ष का समर्थन करने वाला वकील अधिवक्ता कहलाता है। किसी पक्ष का जो समर्थन करने वाला वकील है अधिवक्ता कहलाएगा। जिसे समझना सरल न हो दुर्बोध, जिसे समझना सरल ना हो दुर्बोध हो जाएगा, और सरल है तो सुबोध हो जाएगा। जिसे समझना सरल हो सुबोध। जो सरलता से पच जाए सुपाच्य है, सरलता से पच गया मतलब सुपाच्य है। जिसे करना सरल हो सुकर, जिसे करना सरल हो सुकर। जहां जाना सरल हो सुगम कहलाता है। जहां जाना सरल हो उसे क्या कहेंगे? सुगम कहेंगे। जिसकी पूर्ति आसानी से हो जाए सुपूर्य कहलाता है। जिसकी पूर्ति आसानी से हो जाए सुपूर्य कहलाता है। जिसे देखकर रोंगटे खड़े हो जाएं लोम हर्षक कहलाता है। जिसे देखकर रोंगटे खड़े हो जाएं क्या कहलाता है? लोम हर्षक कहलाता है। एक बार इनको वापस हम रिपीट कर लेते हैं ताकि हाथों हाथ हमारे याद भी हों। जो शीघ्रता से शीघ्र प्रसन्न हो जाए क्या बोलेंगे? आशुतोष बोलेंगे। परंपरा से चली आई कथा अनुश्रुति कहलाता है। नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष कहलाता है। नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष कहलाता है। आवश्यकता से अधिक धन हो तो उसका त्याग कर देना अपरिग्रह कहलाता है। आवश्यकता से अधिक धन हो तो उसका त्याग कर देना अपरिग्रह कहलाता है। किसी पक्ष का समर्थन करने वाला वकील अधिवक्ता कहलाता है। जिसे समझना सरल ना हो दुर्बोध कहलाता है। जिसे समझना सरल हो सुबोध, सरल नहीं है तो दुर्बोध, सरल है तो सुबोध। जो सरलता से पच जाए सुपाच्य, जिसे करना सरल हो सुकर, जहां जाना सरल हो सुगम, जिसकी पूर्ति आसानी से हो सुपूर्य कहलाता है, और जिसे देखकर रोंगटे खड़े हो जाएं लोम हर्षक कहलाता है। कुछ शब्द शुद्धि लिए हैं, लगभग तेरह शब्द शुद्धि मैंने आपके लिए ली है। इनको देखते हैं, इनको अच्छे से हम कवर करते हैं। जैसे बोलते हैं ना निर्दोषी, यार ये तो निर्दोषी है, निर्दोषी नहीं है ये, ये तो निर्दोष है, ये तो निर्दोष है, निर्दोषी नहीं है, यह तो निर्दोष है। ध्यान देना, निर्दोष होता है। प्रासंगिक, प्रासंगिक होता है, सही शब्द तो प्रासंगिक होता है, प्रासंगिक हम बोलते हैं। प्रौढ़, प्रौढ़ संधि में भी देखते हैं, थोड़ा अपवाद है प्रौढ़, प्रौढ़ शब्द प्रौढ़ आपको ध्यान रखना, दो मात्रा आती है इसमें।
अगम नहीं होता, अगम्य होता है। अगम्य क्या बोलेंगे? अगम्य बोलेंगे। और अधीक्षक, अधीक्षक बोला जाता है उसे, एक ही बड़ी मात्रा आती है, अधीक्षक, अधीक्षक शब्द होता है। अध्यात्म नहीं होता, ये आध्यात्मिक होता है। आध्यात्मक नहीं होता, आध्यात्मिक होता है, आध्यात्मिक। ऐसे ही एहसास नहीं होता, एहसास होता है, ए वाली मात्रा आती है, एहसास इसे हम बोलते हैं। ईंधन, ईंधन किस तरह से लिखेंगे ध्यान देना। उषा में ऊ की मात्रा छोटी आती है, बड़ी नहीं आती। उषा में ऊ की मात्रा कौन सी लगाओगे? छोटी लगाओगे। पाँच दस बार उषा शब्द भी आप लिखोगे। उर्मी में बड़ी मात्रा आती है, उर्मी, उर्मी का मतलब लहर होता है, उर्मी का मतलब लहर होता है, उर्मी बड़ी मात्रा आएगी, जैसे सरयूर्मी, सरयू नदी की लहरें। परमात्मा, परमात्मा नहीं होता, परमात्मा होता है। क्या होता है? परमात्मा शब्द सही होता है, परमात्मा नहीं होता, परमात्मा होता है, परमात्मा। ऐसे बरसात नहीं होता, बरसात होता है, बरसात नहीं बरसात, शुद्ध शब्द क्या है? बरसात है। बलिदान नहीं होता, बलिदान होता है, एक ही छोटी मात्रा, बलिदान, बलिदान नहीं बलिदान होता है, एक ही छोटी मात्रा आती है। तो निर्दोष, प्रासंगिक, प्रौढ़, प्रौढ़ काफी इंपोर्टेंट है, अगम्य, अधीक्षक, आध्यात्मिक, एहसास, ईंधन, उषा, उषा में छोटी मात्रा आई, उर्मी में बड़ी मात्रा आ गई, परमात्मा, बरसात और बलिदान शब्दों का आप लिख लिख कर और अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करोगे। मुहावरे और लोकोक्तियों की बात करें, दस मैंने आपके लिए मुहावरे लोकोक्तियां भी ली हैं। सूरदास की काली कामरी चढ़े ना दूजो रंग, सूरदास की काली कामरी चढ़े ना दूजो रंग। स्वभाव कभी नहीं बदलता है, स्वभाव कभी नहीं बदलेगा। बोलते हैं ना कि कुत्ते की पूंछ कभी सीधी नहीं होगी, तो स्वभाव है वो वैसा ही रहता है, वो बदलता नहीं है, कहीं ना कहीं वो झलक ही जाता है, स्वभाव कभी नहीं बदलता। सूरदास की काली कामरी चढ़े ना दूजो रंग। यह मुंह और मसूर की दाल, सामर्थ्य से बढ़कर बात करना, क्या बोलेंगे? ये तो तेरा मुंह और क्या चाहिए, मसूर की दाल। तो मतलब सामर्थ्य से अधिक बढ़ चढ़कर बात करना, उसे बोलेंगे यह मुंह और मसूर की दाल। लंका में सब बावन गज के, लंका में सब बावन गज के, एक से बढ़कर एक, कोई कम नहीं है, एक से बढ़कर एक है। लंका में सब बावन गज के, एक से बढ़कर एक। शेखी सेठ की पर धोती भाड़े की, शेखी तो सेठ की लेकिन धोती भाड़े की। ज्ञान धन ना होने पर भी बड़प्पन दिखाना, कुछ लोग होते हैं नॉलेज नहीं होता, ज्ञान नहीं होता, फिर भी वो बड़प्पन दिखाते हैं, उससे क्या बोलेंगे? शेखी सेठ की पर धोती भाड़े की।
अंगूठा चूमना, चापलूसी करना, और इन लोगों की तादाद आजकल काफ़ी बढ़ रही है। अंगूठा चूमने वाले लोगों की तादाद काफ़ी बढ़ रही है, चापलूसी करने वाले लोग काफ़ी हो रहे हैं। तो अंगूठा चूमना, चापलूसी करना। अंगूठा दिखा देना, जरूरत पड़ने पर किसी की सहायता ना करना, उसे क्या बोलते हैं? अंगूठा दिखा देना। लेकिन उसको तो लग रहा था आप सहायता करोगे, लेकिन आपने अंगूठा दिखा दिया, मतलब जरूरत पड़ने पर सहायता नहीं करना। अंक लगाना, गले लगाना या आलिंगन करना, किसी को अंक लगाना, उसे गले लगाना या आलिंगन करना। अंग लगना, बोले अंग लग चुका है, शरीर का विकास होना, अंग लगना, शरीर का विकास होना। अंगारे सिर पर धरना, बहुत दुख सहना, अंगारे सिर पर धरना, बहुत दुख सहना। देखना एक चीज नोटिस करना, जिसको जितनी ज्यादा फैसिलिटीज मिल रही है ना, वो उतने कम सक्सेस के चांसेस होते हैं, और जिनको फैसिलिटीज कम मिलती हैं उनके सक्सेस के ज़्यादा चांसेस होते हैं। जैसे जब लोग हम हम जब स्टडी करते थे, ना तो कोई यूट्यूब वाला सेंस था, न इतना यूट्यूब के बारे में कुछ पता था, न इतना कुछ ये था कि हाँ ये क्लास देखो वो क्लास देखो, इतना नॉलेज नहीं था। आप लोगों को इतनी फैसिलिटी मिलती है, उसका आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। जो फैसिलिटीज़ मिल रही हैं उसको आपको अच्छे से समझना, चीज़ों को ढंग से पढ़ना, अच्छे से आपको स्टडी करनी चाहिए, उन चीज़ों का फ़ायदा उठाना आपको चाहिए। तो अंगारे सिर पर धरना, बहुत ही दुख सहना, कुछ लोग हैं काफ़ी दुख सहते हैं। अंडे सेना, घर में ही बैठे रहना। अंडे सेना का मतलब घर में ही बैठे रहना। जैसे कई लोग होते हैं कुछ नहीं कर रहे, बस घर में बैठे रहते हैं, कोई काम दाम नहीं है, घर पे बैठे बैठे क्या करें, अंडे सेना उसे बोलते हैं। घर में बैठे रहना, कुछ काम नहीं करना, बस ज्ञान देते रहना, ये ऐसे कर लो, वो वैसे कर लो, ये ऐसे हो जाएगा, वो वैसे हो जाएगा। कई लोग होते हैं, तो अंडे सेना, घर में ही बैठे रहना। मुहावरे और लोकोक्तियों की बात कर ली, हिंदी की बात हमने कर ली। इंग्लिश में मैंने क्या लिया है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, ईडियम फ्रेजेज हैं आपकी, और कन्फ्यूजेबल वर्ड्स हैं, कुछ बार चौदह के आसपास एरर्स भी हैं। इंग्लिश देखते हैं, इंग्लिश कवर करते हैं। बारह वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन लेते हैं। टू डिस्ट्रॉय कंप्लीटली, पूरी तरह सर्वनाश कर देना, जिसे हिंदी में बोलते हैं सर्वनाश करना, जिसे हिंदी में बोलते हैं। स्टूडेंट बोलते हैं सर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आप हिंदी में भी सात अर्थ बताया करो। देखो अर्थ तो मैं बताता हूँ, लिखता नहीं हूँ तो मैं बोल देता हूँ, लेकिन आपका ध्यान ही नहीं रहता तो मैं क्या करूँ। जैसे अभी एक स्टूडेंट बता रहा था सर वो क्वेश्चन था ना वो आपके बुकलेट में गलत आ गया। देखो बुकलेट आप कहीं भी देखना, माइनर सी मिस्टेक तो हो ही जाती है, हम भी भगवान नहीं है, छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है। लेकिन जब मैं यूट्यूब पे सॉल्यूशन करवाता हूँ तब उनको बता देता हूँ कि हाँ ये वाला क्वेश्चन, इसका आंसर ये होगा, चेक कर लेना। तो जो रेगुलर अपडेट में रहते हैं, रेगुलर वीडियो देखते हैं, उनको तो सब पता रहता है, वो सारा नॉलेज रखते हैं। टू डिस्ट्रॉय कंप्लीटली एनिहिलेट बोलते हैं, सर्वनाश करना। एनिहिलेट मतलब एनी, कोई भी लेट आएगा उसका सर्वनाश कर दिया जाएगा, एनिहिलेट बोलते हैं। टू डिस्ट्रॉय कंप्लीटली एनिहिलेट बोला जाता है।
Rules for formal behaviour among people, etiquette बोलते हैं, शिष्टाचार बोलते हैं ना, एटिकेट शिष्टाचार, E T I Q U E double T E, etiquette शिष्टाचार कहलाता है। रिडक्शन इन अ टैक्स और डेट, छूट जिसे हम बोलते हैं, कंसेशन छूट, रिबेट कहलाता है, रिबेट उसे हम बोलते हैं। रिजल्टिंग इन डेथ और ending in disaster is called fatal, उसे हम फेटल कहते हैं, फेटल कहलाता है। Reasoning power of the mind, intellect बोलते हैं, इंटेलेक्ट बोला जाता है। Reasoning power of the mind is called intellect. Receiving guests warmly, hospitality कहलाता है, हॉस्पिटैलिटी कहलाता है, स्वागत सत्कार करना मेहमानों का, उसे क्या बोलते हैं, हॉस्पिटैलिटी बोलते हैं। Place of good climate for invalids, place of good climates of invalid is called asylum, उसे हम असाइलम बोलते हैं, असाइलम कहलाता है। Principle that the war should end could be abolished, जो शांतिवाद, शांतिवादी जो जिसे बोलते हैं शांतिवाद, पेसिफिज्म कहलाता है, पेसिफिज्म कहलाता है, पेसिफिज्म उसे हम बोलते हैं, पेसिफिज्म कहलाता है। मैरिड ऑफ गॉड थियोगेमी कहलाता है, भगवान से विवाह, marriage of God is called theogamy, उसे हम थियोगेमी कहते हैं। Vehicle to carry dead bodies, क्या बोलेंगे, vehicle to carry dead bodies is called hearse, H E A R S E, hearse कहलाता है। Government by the rich and the powerful class is called plutocracy, धनिक तंत्र प्लूटोक्रेसी कहलाता है। Speaking disrespectfully about sacred और religious things is called blasphemy, क्या बोलते हैं, ब्लेस्फेमी, ईश्वर निंदा, उसे ब्लेस्फेमी कहते हैं। बारह वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन साथ साथ इनका रिवीजन कर लेते हैं ताकि हम जो पढ़ें वो हमारे कम से कम साथ साथ याद तो हो। To destroyed completely, completely destroy कर देंगे अगर कोई लेट आएगा, एनी ही लेट, एनी ही लेट, कोई भी लेट आएगा, एनी ही लेट बोला जाता है। तो डिस्ट्रॉय कंप्लीटली, एनी ही लेट, सर्वनाश करना। Rules for formal behaviour among people, etiquette बोलते हैं, एटिकेट शिष्टाचार वाला, जो अच्छा व्यवहार एकदम शिष्टाचार से रहता है, etiquette. Reduction in a tax और डेथ, कंसेशन बोलते हैं, छूट बोलते हैं, रिडेट, रिबेट बोल सकते हैं, रिबेट कहलाता है। रिडक्शन इन ए टैक्स और debt is called rebate. Resulting in death और ending in disaster is called fatal, उसे हम फेटल बोलते हैं। Reasoning power of the mind is called intellect, intellect कहलाता है। Receiving guests warmly, hospitality, hospitality. Place of good climate for invalids, asylum.
Principle that the war should end could be abolished, the war should end and could be abolished इसको पेसिमिज्म, पेसिफिज्म बोलते हैं, शांतिवाद। Married of God theogamy, theogamy कहते हैं। Vehicle to carry dead bodies hearse कहलाता है, हर्ष कहलाता है। Government by the rich and the powerful class plutocracy कहलाता है, उसे हम प्लूटोक्रेसी कहते हैं। Speaking disrespectfully about sacred और religious things is called blasphemy, उसे हम ब्लेसफेमी कहते हैं। 10 लिए हैं इडियम्स और फ्रेजेस, उनको देखते हैं। इन कोल्ड ब्लड, क्रूली बोलते हैं, क्रूरता के साथ, क्रूरता के साथ बोलते हैं इन कोल्ड ब्लड, बुरी तरह एकदम। He had killed them in cold blood, he had killed them in cold blood, बुरी तरह एकदम क्रूरता के साथ, कोई दया भाव नहीं रहना। ही हैड, हैड आ गया, हैड के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये भी साथ साथ देखा करो आप। ही हैड किल्ड बिल्कुल सही है, them in a cold blood, उसको क्रूरता के साथ उन्होंने मारा। देखो इडियम फ्रेजेस देखो, इंग्लिश भी देखा करो, टेंस भी देखा करो, किस तरह से सेंटेंस बनता है, सारी चीज़ें देखा करो। In a fix, in a dilemma बोल सकते हैं, इन कंफ्यूजन बोल सकते हैं और इन डिफिकल्ट सिचुएशन बोल सकते हैं। I am in a fix मतलब I am in a dilemma, I am in confusion, इस तरह से हम बोल सकते हैं। He was really in a fix when he missed the plane, उसने जो प्लान था अपना वो मिक्स, मिस कर दिया, तो वो एकदम कंफ्यूजन में था, कंफ्यूज था, डिफिकल्ट सिचुएशन में था। He was really in a fix when he missed the plan. In a nutshell, in brief बोलते हैं, बोलते हैं ना संक्षिप्त में बता दो, थोड़ा सारांश बता दो, ब्रीफ में बता दो, तो इसे इन ए नटशेल बोलते हैं। Tell me the story in a nutshell, nutshell में बता दो, ब्रीफ में बता दो, सारांश बता दो इसका। Judas kiss, false love, Judas kiss का मतलब फॉल्स लव होता है। He kissed him with Judas kiss, मतलब झूठा प्यार जो है, फॉल्स लव जिसे हम बोलते हैं। Kick the bucket, kick the bucket to die, passed away, he passed away मतलब किक द बकेट भी बोल सकते हैं, ही किक्ड द बकेट बोला जा सकता है। Last night his grandmother kicked the bucket. Kith and kin, kith and kin का मतलब जो हमारे जो फ्रेंड्स होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, उसे बोला जाता है। They are my kith and kin हो जाएंगे, जो फ्रेंड्स और रिलेटिव्स होते हैं वो कहलाते हैं। Leave in the lurch, to desert बोल सकते हैं, किसको त्याग देना, मुसीबत में छोड़ देना, लीव इन द लर्च कहलाता है। Don't leave your friend in lurch, Midas touch, the ability to much huge amounts of money is called Midas touch. Some people have the talent of Midas touch. Null and void हो गया, इनवैलिड हो गया, नल एंड वॉइड इनवैलिड हो गया। Nuts and bolts essential details जिसे हम बोलते हैं, नट्स एंड बोल्ट्स हो जाएगा। इसेंशियल जो नेसेसरी होता है, जो इंपॉर्टेंट होता है, उसे बोलते हैं नट्स एंड बोल्ट्स बोला जाता है। एक्सेप्ट करना, स्वीकार करना, किसी चीज को एक्सेप्ट कर लेना उसको स्वीकार करना, एक्सेप्ट करना स्वीकार करना। जैसे I accept, मैं स्वीकार करता हूं उसको, I accept it, स्वीकार करना। एक होता है एक्सेप्ट, प्रीपोजिशन है सिवाय छोड़कर, except. Everybody was present in the class except Rahul, Rahul के अलावा सभी प्रेजेंट थे क्लास में। Everybody was present in the class except Rahul, के सिवाय, के को छोड़कर। एक्सेस रीच को बोलते हैं, पहुंच को बोलते हैं, एक्सेस नाउन पहुंच को बोलते हैं। और एक तो होता है एक्सेस, अधिकता जिसे हम बोलते हैं, अधिकता, more than, more than enough जिसे हम बोलते हैं, प्लेंटी ऑफ बोल सकते हैं। तो एक्सेस अधिकता कहलाता है। Adapt, A D A P T, adapt verb अनुकूल बनाना या रूप देना। एक होता है अडोप्ट, अडोप्ट मतलब अपनाना या गोद लेना, जैसे चाइल्ड अडोप्ट करते हैं, अडेप्ट नहीं करते, अडोप्ट होता है वो, चाइल्ड अडोप्ट होता है, तो अपनाना या गोद लेना। और एक, एक होता है अडेप्ट, किसी में कुशल होना, सक्षम होना, निपुण होना, उसको बोलते हैं adapt. Adapt at something, adapt के साथ एट प्रीपोजिशन भी आता है। अफेक्ट वर्ब प्रभावित करना, अफेक्ट वर्ब है तो अफेक्टेड बनेगा ये शब्द, कैसे बनेगा, अफेक्टेड बनेगा। ध्यान देना ये वर्ब है, वर्ब है, ध्यान देना। एक होता है इफेक्ट, इफेक्ट प्रभाव होता है, नाउन है, इफेक्ट प्रभाव होता है, ध्यान देना। और इफेक्ट वर्ब भी होती है जिसका मतलब लागू करना होता है, इफेक्ट वर्ब भी होती है, लागू करना हो जाएगा। ऐसे ही एडवाइस हम बात करेंगे, नाउन हो जाएगा सलाह, एडवाइस नाउन हो जाएगा सलाह। और एडवाइस वर्ब सलाह देना, I advised him, I advised him, मैं बोल रहा हूं एडवाइज्ड, तो यहां पे वर्ब आएगी, नाउन नहीं आएगी। अगर एग्जाम में नाउन दे दे तो मतलब गलत है। आई एडवाइज्ड हिम, यहां पे वर्ब आएगी, एडवाइज्ड वर्ब होगी, नाउन आ गया तो गलत है, स्पेलिंग का ध्यान रखना। एक्सिड स्थान प्राप्त करना, स्वीकार करना। और एक्सिड अतिक्रमण करना, सीमा से बाहर जाना, उसे हम एक्सिड बोलते हैं। कंफ्यूजेबल वर्ड्स देखिए, अब आपके लिए मैंने लगभग 14 एरर्स के क्वेश्चंस लिए हैं, किस तरह से एरर्स पूछे जाते हैं आपसे एग्जाम में, अच्छे से देखना ध्यान से।
He is not an honest man, you can't rely him. ये हाई नहीं है, ही है, ध्यान रखना, हाई इज नॉट नहीं है, ही इज नॉट है। He is not an honest man. देखो आराम से तसल्ली से सेंटेंस पढ़ते हैं। He is not an honest, honest में स्वर का साउंड आ रहा है तो एन ऑनेस्ट बिल्कुल सही है। मैन, मैन ही होगा, एम ई एन होता तो गलत हो जाता क्योंकि आर्टिकल लग गया। आर्टिकल तो एक व्यक्ति के लिए तो लगता है, एक से ज्यादा के लिए नहीं लगता है। He is not an honest man, यहां तक सही है। You can't rely him, you can't rely him, आप उन पर विश्वास भरोसा नहीं कर सकते, यहां तक भी सही है। गलती क्या है? गलती यह है कि रिलाई अपने साथ में ऑन लेता है, रिलाई अपने साथ में प्रीपोजिशन ऑन लेता है। He is not an honest man, you can't rely on him हो जाएगा, you can't rely on him हो जाएगा। अगला देखते हैं, his mother is not well, his mother is not well, ठीक है यहां तक। बट ही डजेंट, ही के साथ डजेंट लगता है, ही के साथ डजेंट ही लगेगा, डू नॉट नहीं लगेगा, ध्यान देना। But he doesn't look for her properly, मतलब उसकी माता है वो सही नहीं है, ठीक नहीं है, बीमार है, लेकिन वो क्या कर रहा है, उनको देखभाल नहीं कर रहा है। देखभाल की जब हम बात करेंगे तो हम बोलते हैं लुक आफ्टर, लुक फॉर नहीं बोलते हैं, लुक आफ्टर बोलते हैं। लुक आफ्टर का मतलब देखभाल करना होता है। He is not, his mother is not well but he doesn't look after her properly हो जाएगा। सम पर्सन्स, कुछ व्यक्तियों की बात हो रही है, get promotions even if they are, they are ही लगेगा क्योंकि यहाँ पे प्लूरल बात हो रही है, not worthy for them, worthy of them, worthy of them, worthy के साथ कौन सा प्रीपोजिशन आएगा, ऑफ आएगा, वर्दी के साथ ऑफ आएगा। They have quarrelled for a piece of land, मतलब छोटी सी जमीन के लिए लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं। दे हैव, बिल्कुल दे के साथ हैव आता है, ही शी इट नेम के साथ है जाता है, दे हैव हो जाएगा, वी हैव होता है। They have quarrelled over a piece of land होगा, दे हैव क्वारल्ड ओवर होगा, क्वारल्ड ओवर होगा, over a piece of land हो जाएगा। Never laugh the disables, never laugh on the disabled, never laugh at the disabled होगा, never laugh at the disabled हो जाएगा, never laugh at the disabled हो जाएगा। He is used to take tea in the morning, he is आ गया, इज एम आर जब आता है उसके बाद में यूज टू आता है तो हम बात करते हैं प्रेजेंट के बारे में। I am use to taking tea, he is use to taking tea, तो यहाँ पे हम आई एन जी वाली फॉर्म लगाते हैं। He is use to taking tea in the morning, इस तरह से बनेगा, he is use to taking tea in the morning.
She refrains to do this work, she refrains from doing हो जाएगा, refrains from, abstain from, debarred from, तो फ्रॉम लगेगा। She refrains from doing this work हो जाएगा। ही हैज, बिल्कुल सही है, has, he has a passion to learn English grammar, he has a passion to learn English grammar. क्या एरर है, क्या मिस्टेक है? कोई एरर नहीं है, कोई मिस्टेक नहीं है, सेंटेंस बिल्कुल सही है। नो एरर के क्वेश्चंस भी एग्जाम में आते हैं। He has a passion to learn English grammar बिल्कुल सही है। Anil goes to office in car, Anil goes, Anil goes, Anil singular है तो गोज आएगा, ठीक है। अनिल गोज टू ऑफिस, यहां तक भी ठीक है। In car, Anil goes to office by car होगा, Anil goes to office by car, by car, by bus, तो Anil goes to office by car हो जाएगा। You are addicted for gambling, ये लास्ट में टू लिखा हुआ है, ये गलत है, ध्यान देना, ये गलती से लग गया। यू आर एडिक्टेड टू होता है, you are addicted to gambling होगा, you are addicted to gambling, you are addicted to gambling हो जाएगा। You should abstain from drinking, लिखा हुआ है कि you should abstain from drinking, क्या मिस्टेक है, क्या गलती है? You should abstain from drinking बिल्कुल सही है, नो मिस्टेक, कोई गलती नहीं है। He was prohibited to enter the temple, he was prohibited, उसको रोका गया, निषेध करना, प्रवेश निषेध कर देना। He was prohibited from entering the temple हो जाएगा, फ्रॉम और उसके बाद में I N G आएगी, from entering the temple, he was prohibited from entering the temple बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। Children are fond of chocolates होता है, फॉन्ड ऑफ लगता है, children are fond of chocolates हो जाएगा, children are fond of chocolates हो जाएगा। He was prevented, he was prevented, prevented के साथ क्या लगेगा, प्रिवेंट करना, ही वॉज प्रिवेंटेड फ्रॉम लग जाएगा। He was prevented from going to college, prevent कर दिया उसको, he was prevented from going to college. इस तरह से ये सेंटेंस बनेगा, आपको ध्यान रखना है। तो आपके Hindi English daily dose class 11 complete हो चुकी है। Hindi English daily dose class 11 में आपको कंप्लीट करवा चुका हूं। राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी का कंप्लीट कोर्स केवल 399 में ऐप में आपको मिलेगा। संडे को जो स्पेशल क्लास होगी वहीं आपको मिलेगी। करंट अफेयर्स की बात करेंगे, करंट अफेयर्स ऐप में जो करंट अफेयर्स जिन्होंने कोर्स ले रखा है उनको मिलेगा, या जिन्होंने करंट अफेयर्स से अलग का कोर्स ले रखा है, अलग से ले रखा है उनको मिल जाएगा। वीडियो भी मिलेगा और एक पीडीएफ फाइल भी आपको मिल जाएगी।
ये जो आपकी क्लास हो रही है इसकी पीडीएफ शाम को आपको DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री मिलती है, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर आपको ये मिल जाती है। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर करें, लाइक करें। DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पर नए हों, सब्सक्राइब के साथ साथ आप बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।